दोस्तों इसके गेट पर लिखा हुआ है तब मॉस्क इस क्लोज टू दे विस्टर्स ठीक है सुल्तान एमद मॉस्क जो है ये फिलहाल तो मॉस्क क्लोज है विस्टर्स के लिए पर फिर भी जितना आपको दिखाया जा सकता है मैं उतना दिखा रहा हूँ आपको कि इनके जो रूम बगरा है जो इसके अंदर है उनमें तो नहीं जा सकते एंट्री बंद की हुई है लेकिन जो इसके अंदर जासे हमारे गर में लॉबी बनी होती है न पंजाबी में वेडा बोल देते है वैसा सिस्टम है खुले खुला जगा जैसे एक पंजाब में सरहंद म है ना अपने देखा होगा पतेगड सामें आम खास बाग देखिए दोस्तों यह है सुल्तान अहमत का मॉस्क बहुत अच्छा बनाया हुआ है बहुत खुला डुला है बहुत प्यार से बनाया इसको जिसने भी बनाया शांदर चीज की प्रेस करनी चाहिए है और यह चीज शा तरकी में इस्तानबुल में तो देखने लाग तो काफी चीज़े हैं मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं मतलब 10-15 दिन और यहां पर रुक सकूँ बहुत लिम्टर टाइम था बड़ा शौट ट्रिप है मेरा यह तो इस वज़ा से जितना भी हो सकता है मैं उतने आपको दिखाने के कोशिश करूँगा और जो भी information मेरे पास होगी आप को trip करने के लिए help करने में तो वो मैं जरूर दूँगा आपको कि आपका trip कम से कम थोड़ा बहुत easy हो जाए आपको थोड़ा बता idea हो जाए कि कैसे जाना है trains का क्या system है पैसो का क्या system है sim card का तो मैंने बता आपको कि public transport से आप बाइबस लेकर आ सकते हो यहां पर सुल्तान नाइमत में तो मेरा hardly पांच डॉलर लिये थे उन्हें पांच यूरो लिये थे उन्होंने तो पांच यूरो में मेरे को उन्होंने मैट्रो स्टेशन पर उतार दिया था और मैट्रो स्टेशन पर मेरे को I think 6 यह साथ स्टेशन दूर था हर्ली 15 मिंट लगे होंगे तो उस 15 मिंट में मैं अपने होटल पहुंच गया था तो जो मेरा होटल है इस मॉस्क के बिल्कुल पास में है जस्ट दो मिंट का वाकिंग डिस्टेंस है तो कहने का मतलब यह है कि बिल्कुल हर्ट में इस्तानबुल तुर्की के जो मेरा होस्टल है वो है और जो प्लेस है बहुत नाइस है बड़ी क्लीन है ग्रिनरी बहुत जादा है बड़ा अच्छा चीज है अगर सेंटर में आपको रहने का मौका मिल जाए वह भी कम पैसों में तो उससे अच्छा क्या होगा राइट तो दिखाता हूं तो वहां पर लिखा हुआ है इनोंने क्लोस क्लोस देपर फिर भी देखते हैं अगर जूम करकर आपको कुछ दिखा सका तो क्लोस तो आपको दिखी गया होगा राइट सफाई बगारा चल लिए में भी शायद सफाई की वेज़ से क्लोस किया गया हो नहीं बटन ने लिखा हुआ था प्रेयर बगारा के लिए किया हुआ था इनोंने राइट तो हर तरफ गेट्स लगाए हुए इनोंने जामर्ची से अंदर आओ जामर्ची से बाहर जाओ आएसी वैसी कोई बात नहीं है सरी ग्रिल्स बगारा लगी हुए है ठीक है तो यह जास्ट इंफ्रस्ट्रेक्ट्ट्र जो इनोंने खड़ा किया हुआ है बहुत अच्छा किय कि इस्तान बुलाकर पैसे फुल हो रहा है यह एसास नहीं हो रहा है कि मैंने पैसे बेस्ट किया हुँ जाए थोड़े दिनों के लिए आया हूं पर बहुत अच्छा लग रहा है इन्वायर्मेंट ट्रांस्पोर्टेशन फूड और ट्रिक्ट वालोंने तो कमाली कर दिया बार बार काफी दे दे कर वो भी पूरी में रइट तो अभी इस मास्क में आया है आगे चल कर देखते हैं एक दो म만स्क बगरा ओर है तो वह हम पर जाकर आपको दिखाते हैं सुल्तान एहमत कि मॉस्क के बाद दोस्तों बिलकूल उसके राइट हंड में एक स्केयर पड़त ये पिलर स्केयर है उसका नाम देखता हूँ मैं क्या है यहां पर रीड करता हूँ लगा हुआ कई न की इन्फरमेशन बोर्ड यहां पर भी बहुत बहुत टूरस्ट आ रहे हैं देखने के लिए यह भी एक फेमस टूरस्ट प्लेस है इस्तानबुल में फोटोग्राफ्स कराने के लिए बहुत अच्छी जगा है यह तो आप सभी भी आईए इंजॉय करिए टर्की टर्की वाले जो बंदे हैं न मेरे को तो अच्छे लगे क्योंकि हॉस्पिटार्टी तो इनके देख ली हमने टर्केटपालों के यहां बाकी नेचर आपने देख लिया कि मौसम कितना अच्छा है यहां पर जाहिर सी बात है अगर अगर मौसम अच्छा रहता है लोग अच्छे हैं तो इनवायरमेंट खुद बहुर्फ़ अच्छा हो जाता है टूरस्ट प्लेसेज बहुत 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 अच्छी है यहां पर सफाई देख लेजिए आप नीचे बिलकुल इसी तरीके का कोई भी गंदगी आपको नजर नहीं आएगी कई जगा पर होता है कि गंदगी बहुत होती है लेकिन यहां पर गंदगी बगारा बिलकुल नहीं है यह टर्की में कोई ओफीशियल जगा है टर्की की जैसे इंडिया में एमनिस्ट्री अफॉम अफेट्स काइंड आफ ऐसी है और उसके साथ ही देखो लोकेशन कितनी अच्छी है उसके पीशे जो पुराना वाला गर है बहुत बहुत अच्छा लग रहा है और मौसम ने तो बस आज क्या कहना कर दिया है ट्रैम्स बहुत चलते हैं यहां पर दिखाता हूँ आपको ट्रैम यह देखिए यह यहां की टर्की की लोकल मैट्रो है ट्रैम बोल सकते हो आप मैट्रो भी बोल सकते हो इस्तानबुल की लोकल मैट्रो यह है मेरे पास एक पिचर भी है में साइड में लगा दूँगा अगर लगाना भूल गया तो क्म्यूनिटी पोस्ट में आ जाए गया वहां पर चेक क दोस्तों बात करें टैक्सिस की तो यहां पर दो क्रूट के टैक्सिस ज्यादा चलती है तो यालो वाली जो मेरे सामने खड़ी है और एक है ब्लैक वाली वो बिल्कुल जो मेरे सामने है यह वाली तो जो ब्लैक का प्राइस ज्यादा है और यालो वाली टैक्सिस का प्राइस क यहां पर उबर भी चलती है और जहांकि एक लोकल है बिलेस्की नाम की अप्लिकेशन जिस पर दोनों ब्लैक और यलो बुक हो जाते हैं शेरिंग वेस्ट वाली याप्लिकेशन का मैंने देखा नहीं हां बट यलो वाली ज्यादा सथी है और जो सामने ट्रैम्स वगरा खड़ हैं सिंगल टिकट जो भी टिकट लेना चाहते हैं ले सकते हैं और हम जा रहे हैं समंदर की तरफ वह मेरे तो जाते-जाते मैंने का जो मार्केट का सीन है यह भी आपके साथ शेर कर दें आगे शेर करते रहो कि लोगों तक जानकर ही पहुंचती रहे वह हमारे चैनल को प्य सामने है अगर आपको दिख रहा हो तो मार्केट में वैसे काफी चीजें जो नहीं देखने को मिले जैसे जैसे कि यहां पकी मिठाईया बहुत-बहुत डिफरंट तरीके की हैं मैंने एक-दो मिठाईया टेस्ट करी हैं आप देखिए यह मिठाईयों की दुकान ही है देख एक बात तो है आप मार्केट में चले जाओ कोई भी चीज लेने के लिए बारगेनिंग यहां पर फुल फुल राउन चलती है आपको वो अलमुस्ट डबल प्राइस बताएंगे कोई भी चीज लेने चल जाओ अगर आप लोकल किसी भी चीज से लेने जा रहे हैं जिस पर प्राइस टैग नहीं लगा हुआ है वो मतलब हर वक्त आपको ठगने की बात ही करेंगे तो आप दिल खुल कर बारगेनि करें मैं मैंने खुद किह एक दो चीजा लेने के लिए तो आपको भी एकर वह डबल प्राइस बताएंगे तो आपको भी बारग को बारगेनि करनी पडएकि तुकिल कि यहां पर बहुत सारी शॉप्स हैं जो लाइक ये बुक्शोप है रिया काफी खुलाखुला है यह देखिए हम आगे हैं जी समुंदर के बिल्कुल किनारे पर आपको दिखाते हैं यहां की बोट राइट का नजारा अगर कोई कम टाइम वाली बोट राइट हुई 10-20 मिन्ट वाली आधे गंटे वाली तो हम ट्राइब जरूर करेंगे शिप्स देखिए कैसे भरे बड़े हैं उस याट पर बहुत बहुत लोग है उपर मेरे को दिखने को मिल रहे हैं आपको पता नहीं दिख रहे होंगे या नहीं लेकिन देखिए यह समुंदर यहां से शुरू हो जाता है और उस तरफ देखिए जो अगर आपको देख रहा हो तो यह वह फॉर्ज का टर्किस फॉर्ज का जहाज भी खड़ा है इन दो तार तो ओंग एलस आउ तो दो मून लाइब आइस यू और रिया राइट नाओ दोस्तों जो यह लाइन देख रहे हो ना यह ट्रैम की लाइन है तो हमें एक स्टीट पर थे वहां पर ट्रैम की लाइन बिची हुई थी आप सभी स्टीट पर ही है और मैंने कहां कि आप सभी के साथ शेर की जाए इस चीज को जो इस्तानबुल कार्ट है ट्रांस्पोर्टेशन की बात कर रहा हूं जो इस्तानबुल कार्ट है उसमें अगर आप सिंगल जर्नी करते हो तो आपको 10 लीरा की बढ़ती है मतलब 45-45 रुपे के आसपास 100 रुपे के आसपास आपको इंडियन रुपीस की मताबिक एक जर्नी एक ट्रिप पढ़ता है अगर आप सिंगल टिकट लेते हो विदाउट इस्तानबुल कार्ट तो आपको 15 लीरा बढ़ता है तो फिर भी 15 को 5 से मल्टिप्लाइ कर लो ठीक है तो देख लीजी आप यह हिसाब कताब है यहां की ट्रैम का और जो इस्तानबुल कार्ट है वो ट्रैम हो बस हो कोई भी चीज़ हो वो सब जगा चलता है तो आपको यालो कलर की मशीन से लगी होई है मैट्र स्टेशन पर जैसे पीछे मेरे ट्रैम जा रही थी ट्रैम स्टे से इस्तनबुल कार्ट अपलई कर सकते हो तो इंस्टेंटली वो कार्ड मिलता है और वहों उसकी फीस है 10 लीरा जो जस्त कार्ड की फीस के बाद की अपलाई कर सकते हो उस पेसे ढल कर और अपना जो स्टेंट dear ज्म बगरार उसको से सख सकते हो single तैब से बहुत अ यह बहु खाने पीने की शॉप्स यहां ट्रैवल इक्सेज के शॉप्स मसाज के शॉप्स बहुत बहुत है र किये हार एक ने नई से नई चीजल लाकर खड़ी की हुई है नया से नया शिस्टम देखने को मिलता है अच्छा एंस्तान्बुल